है कि अपने का समय आपक नहीं कर तो ही है मैंघ अपत्रवाइट टी लीग अन्यू चैप्टर विए स्टार्टिंग यह है क्या तो पहले तो आप पहले तो आप इसको वहाँ पे समझो पहले तो आप इसको पूरा साथ तोड़ करके समझो ruling का मतलब क्या होता है decision ruling का मतलब क्या होता है decision बराबर है और अगर कोई decision advance में लिया जाए अगर कोई decision क्या लिया जाए advance में लिया है तो उसको क्या बोलेंगे advance ruling क्या बोलेंगे इसको and वो advance में decision देने के लिए central government ने एक authority form कर रखा है central government ने क्या form कर रखा है authority form कर रखा है अब sir question यह आता है advance में decision किसको चाहिए चाहिए होता है खास करके non resident को खास करके किसको non resident को एक दिन क्या हुआ अपना सौरब ना सौरब कमणी सेकेटरी बन गया कमणी सेकेटरी बन गया एक दम पर्फेक्ट कमपनी सेकेटरी बन चुका है अभी फाइनल मतलब सब ट्रेनीHoarin कमपूर कर दिया और इसंने अपना PCS का वहाँ पे office भी start कर लिया है बोरी विली में अब दूसरा सौरफ वो भी company secretary बन चुका है लेकिन ये क्या है ये एक company में job करता है कौन सी company में job करता है Reliance Jio के अंदर Reliance Jio के अंदर job करता है अभी क्या होता है कि Reliance Jio और Apple INC के बीच में सुन ले नहीं तरे को इतना बड़ा में तरे मौका दिया है तो मैं बीच में बोलेगा एक तरे बेव वजे तरे को मौका दिया है मैंने हद कर रहा है तो वहाँ पे वहाँ पे क्या है कि ये रिलाइंस Jio में job कर रहा है अच्छे काई पोई कंपनी सेक्रेटरी वहाँ पर रिलाइंस के जियो का है पीछे आला की कहानी चालो है वहाँ पर तो ये रिलाइंस Jio में काम कर रहा है ये रिलाइंस Jio को पर्टिकुलर आइफोन वहाँ पे बेचेगा और फिर रिलाइंस Jio के साथ में मतलब पूरा वो गोल माल करके रिलाइंस Jio आगे उसको बेचेगा मतलब बराबर कुछ इस तरिके बाई ये रिलाइंस Jio कोई टेकनिकल कंसल्टेंस Jio कोई टेकनिकल कंसल्टेंस Jio कोई टेकनिकल कंसल्टेंस Jio को उस ट्रांजिक्शन का इंडिया में क्या टेक्स इंप्लिकेशन होगा उसका कोई भी किसी तरह का आईडिया नहीं है अब एपल आइंस Jio के बड़े बड़े प्राइंस Jio कोई टेकनिकल कंसल्टेंस Jio कोई टेकनिकल कंसल्टेंस Jio उनको भी लगा कोई बड़ा बुद्धी जीवी आदमी है ये बड़ा बुद्धी जीवी आदमी है तो इसके साथ में वो आ गए इसको बड़ा देख भाई बखरा लेकर कर आओ और बखरा को छोटा मोटा नहीं है बाई बहुत बड़ा बगरा है मतलब अपने 20 साल की इदी इसी बगरे से हो जाएगी समझ में बाद में और इसको इतना चीलना है इतना चीलना है कि मतलब पदा चल जाए वहाँ पे और वाई 20% मेरा कमिशन ना फिक्स है मतलब यह चीज है अब स्वारभ के साथ में एपलाइंस आपको एक रूपय का टेक्स देने की जरूत नहीं इसके उपर कंपनी से कर रहा है कंपनी अफैस सब उनमें आरो से विग्राभ का इंकमटाइस का डेला पता निये इसको लेकिन आया वा क्लाइन को जाने देगा बे जाने देगे वहाँ पे लेक बार आया तो इसको बिटा अब इसकी टेक्निकल कंसल्टेंजी के बरो से बराबर है उस बिचारे ने ट्रांजेक्शन कर लिया और फिर फाइनली एक साल दो साल ट्रांजेक्शन करने के बाद में एपल आयंसी तो उसी क्या बोलते हैं उसी इंप्रेशन में था क्या मूब टेक्स पढ़ना ही नहीं है वो टेक्स बरी नहीं रहे है वहाँ पे फाइनली यो जब असेस्मेंट करता है अबे तुम फॉरेंड कंपनी हो क्या हो फॉरेंड कंपनी कितना वहाँ पे चालीस टाका टैक्स लगेगा इसार चैला कितना पर्षएंड फाइव सेट जो मतलब तूफ remoश्य पे उच्पे इस्पजिए आपका बराबार है पलस हेल्त इन एज्ट त्रूइसंट कितना पर परिशन ये को बेसिक टेक्स हो गया प्लस अभी तुमने इतना टाइम मतलब चूना लगाया है तो पैनल्टी प्लस इंट्रेस प्लस रहना खाना भी फ्री हो सकता है प्रोसिक्रिशन भी हो सकता है हां के ना अब वो एपल आइस तो मारा गया विचारा इनकी टेक्स कंसल्टेंसी के चकर में समझ मारा पाइस तो कई ये तो मैंने फाल्टू एक्जामपल दिया ऐसा होता नहीं है मतलब इन लोगों से कंसल्टेंसी लेने के लिए आयागा फाल्टू बाते कर रहे हो सर बट कहने का मतलब यह है क्या ये दो लोग इनकम टेक्स डिपार्ट्मेंट के लोग है क्या गावर्मेंट के लोग है क्या ओथराइज लोग है क्या नहीं न तो हो सकता है कभी कबार कोई नॉन रेसिडेंट इंडिया में कोई ट्रांजिक्शन कर रहा है और वो ट्रांजिक्शन की वेसे उसका जो tax implication हो रहा है वो उसको idea ही नहीं हो या confusing हो, clear है यह चीज वहाँ पे कि फ्यूचर में क्या होगा किस तरीके से होगा, तो वो जानने के लिए, बाद में जाकर कोई problem नो, कोई litigation नो, कोई issues नो, वो जानने के लिए वो ruling ले सकता है in advance रूलिंग ले सकता है in advance किसके पास में, authority किसके लिए, for advance ruling, AR authority for advance, central government ने authority set कर रहा है, authority for advance उसके पास में advance में ruling करेगा कि sir, appliance ही बुलेगा sir, AR को apply करेगा, उसका proper fees होता है, और fees ही पे करने का proper procedure होता है उसका और उस procedure follow करने के बाद में AR को बुलेगा, sir, मैं ये particular transaction कर रहा हूँ बराबर है, sir, इसके क्या tax implications होगे इंडिया में, please आप मुझे बता दो, advance में बता दो, आप मुझे इसको advance में बता दो sir, मेरा बाद मतलब, फिर AR अपने order पास कर देगा, ये transaction का ये particular tax implication होगा ये इस तरीके से होगा, और फिर वो binding on हो जाएगा किसके ओपर उस particular ने वो लिया है and binding on हो जाएगा, ओन income tax authorities के ओपर जो कि jurisdictional है, क्या है? jurisdictional है, बस यही एचेप्टर के अंदर है यही चेप्टर के अंदर है वहाँ पे, तो आजाओ वहाँ सबसे पहले, authority for advanced ruling, AAR ruling means a decision ruling means क्या? decision having a binding effect decision having a binding effect and advanced ruling में decision taken in? advance, a decision taken by this authority shall be binding on the income tax department, that means on A.O. असेजिए यह पर तो, binding on होगा होगा साथ में, बता में, jurisdictional income tax authority, jurisdictional income tax, क्यो बार बार जुरिस दिक्सले, income tax authority बोलता हो, वहाँ पे क्योंकि, boss मैंने अगर ruling लिया है बराबर है, तो मेरा जो A.O. है, मेरे जो income tax authorities है, बराबर है वो उनके उपर apply होगा ना कि, गुपता जी के A.O. गुपता जी के income tax authorities पे apply होगा समझे मारा बात मतलब अगर इनके A.O. इनके income tax authorities के उपर apply करना है तो गुपता जी को भी क्या लेना पड़ेगा Advanced Ruling, authority for वहाँ पे order लेना पड़ेगा clear है यह चीज़ वहाँ पे Okay, in order to provide income tax related clarification to non-resident an authority called A.A.R. authority for advanced ruling was set up by central government with the faith from 1st June 1993 it doesn't matter को फर्क नीए पड़ता date rate का accordingly a non-resident assessi could make an application to A.A.R. seeking clarification about his tax liability just introduction ने इधर कोई underline वननने करने की जरूरत नहीं है His tax liability and other connected aspects आल पड़ा हुआ गिसने का पैन मतलवी है चीज़ वहाँ पे connected aspects arising out of any past or any future transaction undertaken or proposed to be undertaken in India ये underline कर लो क्या चाहिए बे इसको underline कर लो वहाँ पे A.A.R. seeking clarification about his tax liability clarification clarification about his tax liability and other connected aspects arising out of any past or any future transaction undertaken or proposed to be undertaken in India by such non-resident applicant by way of investment, joint venture or collaboration अब ये कौन-कौन apply कर सकता है ये ठीक है आजाओ सिधा definition पे सिधा definition पे आजाओ Section 245 N.A. Section 245 N.A. Advanced Ruling means a determination by the authority in relation to a transaction which has been undertaken or proposed to be undertaken by non-resident applicable बराबर सर ये क्या-क्या आपका applicant वही मतलब ये है ये है Apple I.N.C. इसको एक transaction करने का है या तो transaction अलरडी वहाँ पे आपका undertaken है या फिर proposed to be undertaken है Reliance G.O. के साथ में किसके साथ में Reliance G.O. के साथ में अब ये transaction के ऊपर क्या tax implications आएंगे इसकी जानकारी के लिए Apple I.N.C. कौन-कौन-कौन Apple I.N.C. वहाँ पे apply कर सकता है किसको authority for advance ruling को कर सकता है बराबर है अगर कोई non-resident है वो इंडिया में कोई transaction कर रहा है इंडिया में क्या कर रहा है कोई transaction joint venture या collaboration या किसी और तरह कोई transaction कर रहा है वहाँ पे investment वगरा कर रहा है तो इन दोनों के बीच में कोई joint venture हो रहा है कि Apple का iPhone G.O. बेचेगा वहाँ पे G.O. की SIM डाल करके उसके अंदर से बराबर है तो ये joint venture हो रहा है वहाँ पे तो ये transaction का इंडिया में क्या implication होगा ये जानना चाहिए क्या tax implication होगा तो उसके लिए वो अपलाई करेगा AR को बराबर है दूसरा Sir Apple I.N.C. इतना बड़ा है हमसे ना हो पाएगा तो in that case कोई transaction वहाँ पे हो रहा है एक non resident और resident के बीच में किसके बीच में है resident के बीच में तो उस transaction के लिए क्या implications होगे तो इसके बिहाँ पे किसके बिहाँ पे non resident के बिहाँ पे resident वहाँ पे apply करेगा कि इसको authority for advance ruling authority for advance ruling बरावर है तो यह majorly दो transaction को इसके लावा और majorly यह जो AR का वहाँ पे है किसके लिए non resident किसके लिए है non resident या तो non resident खुद apply करेगा अपने लिए या फिर non resident के साथ में जो transaction हो रहा है resident apply करेगा उसके बिहाँ पे वह authority वहाँ पे authority for advance ruling को apply करेगा और order वहाँ पे लेगा तीसरा कुछ वहाँ पे resident भी है जो अपनी tax library वहाँ पे determine करने के लिए apply कर सकते है but there is a limit बरावर है और वो limit हमसे ना हो पाएगा मतलब बरावर है बहुत लंबी चोड़ी limit है और वो कितना रुपीज PSU को अगर वहाँ पे अपना computation करना है total income का तो उसके लिए भी वो authoritative advance ruling को apply कर सकती है तो यह advance ruling के अदर क्या क्या होँआ advance ruling means a determination by an authority in relation to a transaction which has been undertaken or proposed to be undertaken by a non-resident applicant applyancy को इंडिया में कोई transaction करने का है बरावर है दूसरा a determination by the authority in relation to the tax liability of a non-resident apple INC और इन दोनों के बीच में transaction हो रहा है और इस transaction के particular लेकर क्या tax liability रहा है किसको apple INC को उसके कौन apply करेगा reliance वहाँ पे तो determination by the authority in relation to the tax liability of a non-resident arising out of a transaction which has been undertaking or proposed to be undertaken by a resident application with such a non-resident or determination by the authority in relation to the tax liability of a resident applicant arising out of transaction which has been undertaken or proposed to be undertaken by such a resident applicant मैं भी अप्लाइ कर सकता हूं लेकि नीचे वहाँ पे दे रखाया अवकाद बता रखी है और वो अवकाद कितनी है जो transaction one or more वहाँ पे कितना hundred CR और more का वहाँ पे होना चाहिए और last मैं अगर को PSEO public sector unit bail sale, bail जो companies इसको अंडरलाइन करना क्योंकि एक यहाँ पे important चीज है जब कभी भी आप वहाँ पे अपील कर रहे है अथोरेटी को अप्लाइ कर रहे है अथोरेटी के क्या कर रहे है अप्लाइ आपका case कहीं पे भी पेंडिंग नहीं होना चाहिए जब कि इस case में क्या बोलता है क्या होना चाहिए पेंडिंग कहां पे इंकम टेक्स अथोरेटी के पास में या फिर इंकम टेक्स अपीलेट अथोरेटी के पास में बराबर है resident referred in section 245N that is falling within any class or category of person notified by central government shall mean a resident who applies for his tax liability arising out of one or more transition value किता रुपीज 100CR or more notified resident being public sector company can make an application to AR only मैंने बोला था जियान रखना कि इदर के स्पेंडिंग होना जरूरी है यह आपको गुमा फिर आके पूचता है वहाँ पे examiner किसका case pending किसना case इसको important वहाँ बाग कर ले ना मैंने पहले ही बुला कि बाकी सब के लिए कोई case pending नहीं होना चाहिए जबकि जो PSU है PSU है क्या नहीं होना चाहिए case pending लेकिए वह भी कहां पे या तो income tax authority में या फिर ITAT अगर high court या supreme court में pending है तो apply नहीं कर सकता okay notified resident being public sector company can make an application to AR only if the matter is pending in its case before an income tax authority income tax authority में मतलब AO आ जाएगा ITO ITO Assistant Commissioner, Joint Commissioner Deputy Commissioner, Additional Commissioner Commissioner of Income Tax बराबर है या फिर CCIT कहीं पे किसी भी level पे case pending है या फिर income tax appellate tribunal income tax appellate tribunal में pending है तब तो ये PSU apply कर सकता है अगर pending नहीं है कहीं पे भी तो फिर apply नहीं कर सकता इसको important market अब आता है applicant who can be applicant तो मैं नहीं बताई दिया आपको पहला कौन applicant हो सकता है non resident या फिर non resident के लिए कौन resident या भी तीसरा resident इसका transaction का value कितना है हांडेट सी या on the CSP पहलो पहलो इसको पहलो है PSU यहीं सरी जे एफिकें पेर किये who can be applicant 245 AND B के अदर आप्रिकेंट का ड़ापिए नहीं कट दिएशन दरेका means any person who is a non resident तूसरा resident having a transaction विए non resident t- styling A resident referred in section 245 एन उपर जो दिया है वहाँ पे 100 कोर्स उपर वाला और चौता आपका Is a resident falling category Any class or category of person notified by center PSU कौन-कौन-कौन PSU And who makes an application under section 245 क्यो A question arises Sir, ये non-resident कब होना चाहिए Application कर रहा उस time पे समझना बात को कौन से येर में non-resident होना चाहिए जिस साल मैं application कर रहा हूँ उस साल में Sir मैं application कर रहा हूँ मेरे को कैसे पता चलेगा कि मैं इस बार resident होगा कि non-resident हाँ कहना अभी तो पूरा साल पढ़ा हुआ है Stay in India for one अगर मैं individual के बास कहें Stay in India for 182 days or more In the relevant previous year Or stay in India for 60 days or more in the relevant previous year And stay in India for 365 days Or more in 4 immediately प्रिसरी हाँ कहना तो यार इस साल मैं मान लो मैं अभी तक 170 दिन रह चुका हूँ और अभी 4 महीने और बाकी है 2 महीने और बाकी है या मेरे को पता है कि मैं resident होगा non-resident होगा सभ़ मैं आ रहा है बात मतलब ही चीज़ है वहाँ पर तो या आप कब देखोगे जिस साल में आप अपलाय कर रहा है उसके इम्मेडियतली पहले साल में इम्मेडली पहले साल में इम्मेड़ी चार्ड़ पर Signarp ऑी ऱैड्यड़ी च्ट्रा चिज़ कर देख़ पर 29च मा Siण इम्मेड़ 18-19 मतलब हूँ 18-19 में resident है चले का? चलेगा चलेगा, non french न कब होना जरूर ही है? immediately पहले मतलब शेवयंटीन 18 में सो 17-18 में resident है और 18-19 में apply कर रहा है नहीं चलेगा, बराबर है लेकि 18-19 में वो आपका resident है, 17-18 में non resident है और 18-19 में apply कर रहा है, चलेगा, clear है यह चीज़ वहाँ पे next आता है constituter of AR एक number के question के लिए अगर पूछ से करे पूछ ले इतना important नहीं but क्या कौन कौन होते है वहाँ पे AR has been constituted by central government and shall compromise of the following chairman कौन हो सकता है a person who has been a judge of supreme court white chairman कौन हो सकता है a person who has been a judge of high court member कौन कौन हो सकता है shall be the revenue member from Indian revenue services मतलब को commissioner level का officer IRS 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 कौन होते है Indian revenue services जो मतलब जो income tax department में assistant commissioner additional का में लेकिन assistant commissioner additional joint commissioner नहीं कौन से level का commissioner और CCIT revenue member from Indian revenue services whose principal CCIT और CCIT और principle DGIT और DGIT sorry commissioner भी नहीं उसके ऊपर का CCIT DGIT director इनका फूर पर बता है के तुम लोगो chairman chief chairman of international transaction अच्चा यह भी बता तो यह बता तो का chief है का chief है chief chairman अच्चा यह बता है CCIT का मतलब है chief commissioner of income tax और DGIT का मतलब है director general of income tax director general of income tax बराबर है और दूसा होता है law member from Indian legal services who is an additional secretary to the government of India the government of India का ministry of law and justice है ना government of India का ministry of law and justice है उसके अंदर वहाँ पे कोई additional secretary होगा जो Indian legal services के तुरू आया है किसके तुरू आइंडिया है ना legal services यह वहाँ पे authority आपका constitute हो जाएगा the office of AR shall be located in NCR NCR पता किदर है ना दिल्ली में नही है दिल्ली के आसपास NCR है बना ऐसे and its branches shall be located at such places as the central government by notifications पर अगर चाहिए तो बंबे में भी वो बैंच शुरू कर सकते है important next वाला पाट आथा 245P 245P please 245P vacancies cause shall not invalidate the proceeding यह मेरी बाह समझना AR वहाँ पे decision देने वाला था discussion हो गया वहाँ पे बाच्ची चल रही थी और AR के chairman साप टपक गए दुनिया से निकल लिए बराबर है vacancy हो गया वहाँ पे ना और मान लो order pass हो गया AR न order क्या कर दिया pass क्या वह order आपका void है भी नीशो हो जाएगा क्या या रहे बगवान की मर्जीती होना था वह हो गया इसमें क्या कुछ कर सकता है मान लो AR अपना order लिख रहा था मतब decision विकर सब बाच्ची हो गया वहाँ पे और order लिखने से दो दिन पहले chairman साब, vice chairman साब, retire हो गया अब आपर ऊपर नीजाते है अब है retire हो गया क्या हो गया retire या इस्तिपा दे दिया क्या दे दिया इस्तिपा दे दिया वहाँ पे वही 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 फा है न तो क्या आपका proceeding है वह validate रहेगा invalidate हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है तो उसका order वहाँ पे as it is वहाँ पे तो vacancies caused यह पूछ सकते हैं एक नमबर में चोटे चोटे वहाँ पे question vacancies caused shall not invalidate the proceeding any vacancy caused in the AAR shall not invalidate the proceeding before it similarly any defect in the constitution of AR shall also not invalidate the proceeding before income tax before it okay तो इसका मेरे उपरा सा आने लगा 8 को मैं income tax बोल रहा हूँ आपे ठीक है अब यह form numbers है form numbers है किसमें आपको application करना है तो application procedure for applying to AR an application can be made to AR in a prescribed form in quadruplicate मतलब कितना अब देखो वहाँ पे 4 copy में वहाँ पे देना पड़ेगा चार copy में देना पड़ेगा application once filed can be withdrawn within कितना 30 days यह इसको highlight bold italic underna highlight कर लो वहाँ पे जो भी करना है क्या हुआ है लेकिन highlight कर दो न वहाँ पे अगर आपने application किया है तो within 30 days आप क्या कर सकते है withdraw from the date of making such application the following forms have been prescribed for the purpose of applying AAR right next आता है form 34C form 34C अगर वहाँ पे non-resident applicant कर रहा है अगर resident कर रहा है non-resident के लिए resident कर रहा किसके लिए तो 34D आ जाएगा अगर resident जिसका 100 crore से उपर का transition 34D आ जाएगा और आपका कोई public sector company है तो फिर 34E मुझे नहीं लगता form number वगरा याद रखने की जुरूत है वहाँ पे वैसे ही fees भी आपका दे रखा है कि अगर amount referred in section 1, 2 and 2A बराबर पहले तीन पहले तीन transaction कर वहाँ पे है और यह fees हो सकता आपको पूछ ले वहाँ पे तो देखो पहले तीन transaction resident खुद के लिए कर रहा है दूसरा resident non resident के लिए कर रहा है और तीसरा resident खुद के लिए कर रहा है जहाँ पे आपका 100 CR का वहाँ पे transaction है, तो उस case में what will be fees, तो देखो, अगर वहाँ पे जो transaction है, amount of one or more transaction undertaken or proposed to be entered in respect of which ruling is sought, ठीक है, up to rupees 100 CR, तो fees कितना हो जाएगा, 2 lakhs, 100 CR से जादा बढ़ 300 CR, तो fees कितना हो जाएगा, 5 lakhs, more than 300 CR का transaction, fees कितना हो जाएगा, 10 lakhs, PSU के लिए maximum fees कितना है, 10,000, 100 CR का transaction कितना, 2 lakh, 100 से कितनों की बीच में, 300 के बीच में कितना, 5 lakh, और 300 CR से जादा काएगा, तो कितना, 10 lakh fees हो जाएगा, वहाँ पे, अब आता है, procedure to be followed, procedure to be followed, बराबर, इससे पहले मैं एक चीज़ बता जाएगा, वहाँ पे, दे रखाएगे, नहीं दे रखाएगे, घर बता है, छएँ पे, बेंग, पाज़ बता है, कहाँ रखाएगे, टता है, कहाँ करिया कितना, तो अपारी जशवाएगे, कहाँ, प्कெना प्लापी लिएपár जा हो dá warm implement, प्लीज इदर जान दो अगर आपका एप्लिकेंट पी ए सी उए क्या है पी ए सी उए बड़ावर है और अगर उसका केस पेंडिंग है केस पेंडिंग बिफोर हाई कोट और सुप्रेम कोट किसके सामने केस पेंडिंग हाई कोट और तो इन दाट किस पी ए सी उए का एप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाएगा एप्लिकेशन आफ पी ए सी उ शेल बी शेल बी का मतलब क्या होता है हो जाएगा बड़ाबर है हंडर्ड पसंद होना ही होना है वहाँ पे शेल बी रिजेक्टेड और अगर वहाँ पे पी ए सी के अलावा अदर अप्लिकेशन है अगर वहाँ पे पी ए सी के अलावा अदर अप्लिकेशन है अगर उसका केस पेंडिंग है बिफोर कहां पे इंकम टाक्स अथोरेटी कहां पे इंकम टाक्स अथोरेटी बरावर है और कहां पे पेंडिंग है इंकम टाक्स अपीलेट ट्रेबिनल और हाई कोट और सुप्रीम कोट तो फिर application straightforward क्या हो जाएगा application shall be rejected इसके ओपर बहुत बार question पूचा जाता है कि यह situation है जहाँ पर आपका application वहाँ पर reject हो जाएगा अगर case pending है notes पर दे रखा है chart form में नहीं दिखा है अगर यह करना तो लिखता है तो लिख दो वहाँ पर paragraph form में हो सकता है अगर यह लिखना है तो आपके लिख दो लिखना है क्या लिख दो करना है करना है झाल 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 तो यह आपका वहाँ पे झाल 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 as possible after scrutinizing the application of the assessi and verifying the records received from CIT AR will either allow or reject the application of the assessi by way of passing an order in writing करना पड़ेगा बराबर है वहां पर application अगर आप reject करना चाहते हो तो बाकाइदा एक order पास करके उसको reject करना पड़ेगा but don't you think reject करने से पहले प्रिंसर जाद नैच्रल जिसी फालो होना चाहिए हां के ना तो reject करने से पहले वहां पर उसको एक opportunity क्या देंगे being heard the next point no such application no such application shall be rejected by AR unless important mark कर लो इसको वहां पर यह दोड़ों बरावर यह सही तरीका है AR का कर नहीं है बिलकुल गलत तरीका है without giving opportunity of being heard बुला है it is not possible कि opportunity of being heard वहां पर ना दो और आप application को reject कर लो पहले आपको देना ही पड़ेगा no such application shall be rejected by AR unless an opportunity of being heard was given to the concerned applicant and the reason for rejection are given in the order however in the four cases the application of the assessor will be straight away भी मतलब फिर उस case में आपको opportunity of being heard भी देने का जरूरत पहला केस यह वाला है पहला केस कौन सा है कि अगर PSU apply कर रहा है कौन apply कर रहा है और सा case कहां pending था high court super बाड में जा नहीं दूंगा opportunity of being heard और वहां पे application क्या हो जाएगा reject अगर PSU के अलावा वहां पे resident apply कर रहा है या non-resident apply कर रहा है या non-resident के लिए resident apply कर रहा है वहां पे या तो apple INC कर रहा है या apple के लिए कौन reliance Jio या reliance Jio खुद के लिए apply कर रहा है अगर वहां पे transaction value कितना 100 CR से ज्यादा बड़ाबर है उस case में उस case कहां पे pending था income tax authority ITAT I court supreme court वहां पे pending था state forward क्या हो जाएगा reject तो इन 4 cases state forward वहां पे application is rejected पहला if the matter raised before AR by an applicant other than PSU other than PSU is already pending before an income tax authority or income tax appellate tribunal and if the matter raised before AR by an applicant whether resident or non-resident or PSU is pending before any court तो मैंने इसको simplify कर के तोड़ा सा इस तरीके से वहां पे समझा दिये आपको कि किसका pending PSU का pending ने होना चाहिए high court supreme court में और इनका तो कहीं पे भी pending नहीं होना चाहिए समझा के नहीं तीसरा if the matter is raised before AR involves competition AR कौन बैठा है AR मैं जाना पताना तो supreme court का retired judge high court का retired judge एक commissioner chief commissioner level का officer एक additional secretary government of India का ऐसा आदमी और तुम क्या बोल रहो 22 इस pen का fair market value निकाल के बताना न आप उनको क्या बोल रहो पाई साब मैं ये pen बेचना चाहता हूँ इंडिया में इसका fair market value निकाल के बताना nonsense काम दे रहे हो के नहीं दे रहे हो करवाना है तो value करवालो न यार AR को मतलब इतना टुच्चा है समझा है का तुमने मतलब वहाँ पे ठीक है तो अगर वहाँ पे FMV निकालने के लिए ठीक है अगर वहाँ पे apply हो रहा है if the matter is before AR involves computation of fair market value FMV of any property or computation of fair market rate of interest और last में आप जो application दे रहे हो वो particular उस transaction के लिए है जो आपने prima facely design नहीं किया है किसके लिए avoidance of tax except PSU मतलब PSU और अगर कोई अजा transaction वहाँ पे किया तो चले गा कोई थी एक क्यों ऐसा PSU है तो government की वहाँ पे है कही नहीं ultimately तो revenue government की वहाँ पे सभी मारा बात मतलब तो next आता if the application involves a transaction which a prima facely design for avoidance of tax except in the case of an applicant being a public sector company however if the application of the assasie has been allowed to be proceeded further with by AR then AR shall pronounce its ruling within a period of six months from the date of receipt of application from the assasie one copy of ruling pronounced by AR duly certified by member of AR shall be forwarded to applicant and one copy of the concern CIT कुछ इस तरीक है समझो इसको यह है आपका applicant यह applicant कोई भी हो सकता है यह आपका applicant resident हो सकता है पहला non resident हो सकता है resident for non resident हो सकता है resident himself अगर उसका transaction value 1000 crore से जादा है यह फिर कौन हो सकता है PSU वो apply करेगा किसको apply करेगा authority for advance ruling authority for advance ruling को apply करेगा बराबर है prescribed form with जो भी आपका fees वगेरा है ठीक है in prescribed form along with fees in four set correct ना अभी यहां पे AR के पास में application आ गया तो AR क्या करेगा commissioner of income tax commissioner of jurisdictional जो उसका jurisdictional commissioner of income tax बराबर है यह किसका jurisdictional है applicant का बराबर है उसको वहाँ पे application forward करेगा और इसको application forward करने के बाद में तो jurisdictional CIT है वहाँ पे उसको forward करेगा application और वो application forward करेगा तो उसके बाद में वहाँ पे यह क्या करेगा अगर जरूरत रहेगा तो उसको information या कोई records वगेरा submit करेगा records वगेरा submit करेगा और उन सब के basis पे AR या तो application क्या करेगा या तो application क्या करेगा accept करेगा या फिर क्या करेगा reject तो या तो वहाँ पे application वहाँ पे accept करेगा या फिर क्या कर देगा reject लेकिन क्या बिना opportunity of being hurt दिये हुए वो reject कर सकता है क्या ठीक है passing order in writing order in writing after after only after after giving opportunity of opportunity of being hurt to the applicant to the applicant लेकिन अगर एक बार application accept कर लिया एक बार application accept कर लिया तो फिर वहाँ पे क्या करना पड़ेगा order final order pass करना पड़ेगा final order shall be shall be shall be passed shall be passed within six months from from six month from date of six month date of receipt of receipt of receipt of application पराबर है तो क्यूंकि देखो इसको तभी पता चलेगा ने जब application हाथ में आएगा हाथ में आएगा उसके application की date से important नहीं है इसके receipt की date से important है तो उसने जिस दिन उसको application की receive किया है उस दिन से 6 महीने के अदर अगर application accept हुआ है तो उस दिन से कितना महीने के अंदर 6 महीने के अंदर 6 मंद के अंदर वहाँ पे order पाएगा अगर मैं इसको इस तरीके दिखू इसने apply किया on सबोज एक date ले लेते है वहाँ पे date ले लेते है 15 आज क्या date बोलो ना 24th feb 2020 को apply किया लेकिन इसको application मिला application received application received 29th feb 2020 29th feb 2020 29th feb 2020 29th feb 2000 तो 6 मंद कहां से यहां से तो मतला आपका March feb के बाद में March April, May, June, July, August बराबर है तो आपका क्या हो जाएगा till 31st august 2020 तक इसको order pass करना पड़ेगा और एक copy किसको जाएगा वन कॉपी तो इसके पास में चला जाएगा और एक कॉपी किसके पास में जाएगा एक कॉपी चला जाएगा वहां पे CIT को बराबर है यह पूरा का पूरा आपका procedure है नहीं हम से इसके जाएगा.. जाकश उसके जाते हुए सुधर से तो तूछ नहीं रखा है यह रखा हुए और पे जाह पको जाएग meu Sp ком जाएगा जाएगा... सब्सक्राम में बराबर है झाल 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 स्लमसिल हो गया का तुम्हारा कैपिटल गैंज में अरे अभी की बात कर रहा हूँ मैं तो जैने सनक क्या क्यों करवाएं तुम लोग को क्या करवाया ? सारे heads of income तुम्हारे apply नहीं होता है सननक क्या करवाया ? एम्टी हो गया मैट हो गया है उसके लाब और डिविडिन डिस्टिपिशन टैक्स हो गया डिटी हो गया और बाई क्या चालू है अच्छा मैट के कोईशन चालू है अस्लाम सर्वीजट अपक उश्याज अडमशों पर्फियंश श्यार निश्याज अपरिमियूंट श्याज अपरिमियों अश्यार स्वियूंट अध्ट्न अपार्टनर्शिप उंफॉट्य एंफॉट्य ऑ्टिवी ठीक है असमिरा कंपनी मैट हो गया न वो एमटी भी हो गया होगा ए लीजिए गया यह होगा क्या यह कपी होगा पीछह यह कपी होगा था ओके शो अच्छे महीने में आपको और पास किना वन कपी दूरूलिंग प्रनाउंस भाई अ ए र डूली सर्टिफाइड बाई अच्छल बूध ए ए डूली बेड वेड एक अन वन कंपनी 1 copy of the concern CIT Income section 245 RR Income tax authorities not to be proceed further कुछ इतना important नहीं है ठीक है जो PSU और PSU PSU case में case pending होना चाहिए कहां पे Income tax authorities या ITAT पे लेकिन जब AR अपने हाथ में matter लेगा तो case वहीं पे रोग दो, थांबा ब्राबर है वही ची बोलना इतना important नहीं है A notified resident applicant PSU has made an application to AR then no income tax authority और ITAT shall proceed further in the matter who decide the case क्योंकि इन सबका बाप है AR, जो income tax authority उन सबका क्या है बाप है AR, पपा है वहाँ पे तो उन से आगे अपने को बढ़के बात नहीं करनी है 245S very important very important many times question इसके उपर पूचा जाता है section 245N important है 245N मतलब कब application होगा और applicant कौन होगा वहाँ पे दूसरा 245 जो AR, अपना procedure है उसके पूचते हो sometime Q पूच लेते है जो basically fees वगेरा क्या होती है उसके उपर okay 245S is very important 245S एक काम को important mark करी दो 245 एक तो N आगया है N का A and B दोनों पार्ट जाता है एडवांस रूलिंग क्या है वो और applicant कौन होगा वहाँ पे दूसरा 245Q Q के अंदर मतलब जो fees and all है वो मतलब सारी चीज़ वाँ पर इंपर्ट हो जाती है 245R सम्टाइज मादा procedure वो पूचेंगे यह पूरा प्रोसेजर आपको समझ में आ गया है वहाँ पे 245S वेरी इंपोर्टन सबस्दा इंपोर्टन है Binding nature of ruling pronounced by AAR मैं AR का copy लेकर गया है order का copy लेकर आए AR का बराबरे गुपतर भी बोलते है कि मैं भी same transaction sir वहाँ पे कर रही हूं इंडिया में करने वाली हूं sir आपका Gerox दे दो न मेरे को color Gerox करवा लेती हूं वहाँ पे क्या वो भी उस binding को वहाँ पे जो ruling है उसको use कर सकती है क्या no this is not justice in RAM this is justice in persona this is justice in persona similarly मेरी जो income tax authorities है बराबर है उनके उपर binding हो जाएगा वहाँ पे लेकिन क्या वहाँ पे गुप्ता जीए उनकी income tax authorities के बाइनिंग होना होगा नहीं जो concern जो income tax authorities है वहाँ पे उनकी बाइनिंग होना होगा तो वहाँ पे और मैंने मानलो कर particular transaction कि मनोध मारकर वहाँ पर बेचने का ट्रणिक्शन कर रहा हूँ तो उसका मेने रूलिंग लिया और लो में निम्ला सिता रमाट जी ने क्या कर दिया अमेंडमेंड बहाड में गया आपका रूलिंग बराबर है so unless there are changes in law or facts based on which the ruling was pronounced the ruling pronounced by AR shall be binding on किसके उपर the applicant who had shot the ruling लिखो भी जस्रीज पर सोना the transaction in which in in respect of which the ruling has been pronounced marker बराबर है तो आगे में marker अगर बेचने वाप करता है तो उसके लिए अगर मोबाइल फोन को अगर कोई ट्रॉलिंग लेना पड़ेगा उसके में को अलग से ruling लेना पड़ेगा और तीसरा the concern commissioner of income tax and all the income tax authorities subordinate to him in relation to the said applicant and the said transaction सब्सक्राइब बात मतलब यह चीज है तो यह important हो जाता है फिर आता है ruling to be wide Ebony show अगर दोका दड़ी से, fraud से, misrepresentation से आपने ruling लिया है तो refer pronouncing its ruling if it subsequently comes to knowledge of AR that, अच्छा, एक चीज और, अगर मान लो आपने application किया किसके लिए? advance ruling के लिए application किया, तो आप obviously अप्लिकेशन करोगे तो बहुत सारे document submit करोगे, furnish करोगे, yes or no, और AR ने अपना ruling भी दे दिया बिचारे ने 6 महीने के अंदर लेकिन साल पर बाद में पता चलता है कि भाई जो आपने ruling लिया है न, वो तो दोके से लिया है, क्या लिया आपने? तो फिर आपका ruling तो वाइड है भी नीश हो जाएगा, फिर जो normal provision of income tax apply होता है, वो apply होगा और जो भी आपने इसको document वगरा दिया था, वो सारा का सारा forward कर दिया है किसको? CIT को और वो आगे कारवाई के लिए use कर सकता है, मतलब जो evidence वगरा अगर है तो उनके लिए वो क्या कर सकता है? उनको use कर सकता है, बराबर है, तो अगर आप ऐसा करते हो, ruling to be void, if after pronouncing its ruling, it subsequently comes to the knowledge of AR that the ruling pronounced by its, it was obtained by applicant by fraud or misrepresentation of acts, then AR may by an order in writing declare its earlier ruling to be void ab initio and all the provisions of income tax acts shall apply to the applicant as if such ruling had never been made. कुछ हुआ ही नहीं था जीवन में, तुम कभी तुमने कभी apply नहीं किया, उन्होंने कभी ruling भी नहीं दिया, section to fortify you powers of AR, जो AR होता है उसके पास में civil court की powers होती है, किसके पास होती है? चाहे तो वो arrest भी करवा सकती है, समंध में बेज सकती है, बराबर है, रहना खाना free भी कर of the act, ठीके समंध बेज नहीं कर सकती है, AR shall be deemed to be civil court and every proceeding before it shall be deemed to be a judicial proceeding, 245v, power to regulate its own procedure subject to the provisions of this chapter, AR shall have all the powers to regulate its own procedure, question देख लेते है, write short notes on the following, authority for advanced ruling, section 245 N.A. पहले page भी जो मैंने important mark करवाया है, बराबर है, दूसरा, applicability of advanced ruling, section 245S, थोड़ी देर पहले मैंने important वहाँ पर mark करवाया था, किसके उपर अपलाया होगा, applicant के उपर, transaction के उपर, और जो concern, जो jurisdictional वहाँ पर, आपका CIT ने, subordinate से उनके उपर, ठीके, next, state the provision relating to advanced ruling, again section 245N, applicant में बताना पड़ेगा, who is applicant, बराबर है, briefly explain, the provision relating to advanced ruling, 245N, आजाएगा, again, is it binding on the assessing officer as well as at taxpayer 245S, भी आगया, इदर, बराबर है, what are the consequences when advanced ruling is sought on the matter governing competition of fair market value, straight forward, nickel, पाहली फुर्षत में, nickel, straight forward, बराबर है, 245R, 245R, बराबर है, वह आपका ये तीन section आजाएगे, ठीके, what do you understand by advanced ruling, 245N, again, what are the areas in applicability of advanced ruling, 245S, again, applicant, दूसरा, transaction, and these are concern CIT and subordinates, बराबर है, what are the advanced ruling, and what is the procedure to get advanced ruling, 245N, A, and दूसरा, आपका 245QN, आर आजाता है, ये वाला, पूरा procedure मतले है, सरीके से, नेक्स आता है, what do you understand by advanced ruling, are the resident, 245N आगया, are the resident seeking advanced ruling at par, with non-resident, or resident dealing with non-resident, अरे यार, ये ही तो चीज़ है ना, वाहाँ पे, जो 245N के अंदर सारी चीज़ डिसके जाएगी, भाई, non-resident ले सकता है, resident, non-resident ले सकता है, उसके लिए ले सकता है, वाहाँ पे, और resident कुद के लिए ले सकता है, अगर 100 करोर से का क्या है, ज्यादा, और specified residents भी ले सकते है, PS use, okay, can advance ruling be sought on a question relating to tax liability of resident under income tax act, या अस ले सकता है, अगर 100 करोर से जादा का, आपका क्या है, ट्रांजेक्शन का value, बस बही चीज़ है, और PSU, और कौन, PSU, next, briefly mention the cases in which the authority shall not allow the application under advance ruling filed by a non-resident, applicant, applicant, मैंना बता है, चार cases जो वहाँ पर reject हो सकता है, पहला तो ही है, दो तो ही होगे वहाँ पर, दूसरा, fair market value के लिए बोलेगा, थीसरा, prima facially, वो यो transaction हो रहा है, tax avoidance के लिए, except PSU, except PSU, बराबर, उसके लिए, what do you mean by authority for advance ruling with regard to international taxing in India, clear है यह चीज़, what is the procedure for making an application for obtaining advance ruling under section 245Q of the, यह पूरा का पूरा प्रसेशिर आजाएगा, वहाँ पे, बराबर, फॉर्म वगेरा बर करके, आप submit कर दो along with fees, बराबर, PSU को छोड़के, fees क्या है, अगर transition up to 100 CR है, दो लाग, 100 से कितना, 300 CR है, पाच लाग, 300 से जादा है, कितना, 10 lakh, PSU के लिए कितना, मैं बोलाँ यह लिखनी पड़ेगी वहाँ पे, यह बुली है मैंने, एक बर फॉर्म वगेरा, नंबर वगेरा नहीं लिखोगी चलेगा वहाँ पे, बराबर, next आपका, कौन सा है, 12, who can seek advanced ruling, again, applicant, वहाँ पे लिखना, आप लोग को, non-resident, resident for, non-resident, resident for, tax liability, transaction value exceeding रुपे, is hundreds here, and specified as in PSU, बराबर, for computation of total, if his case is pending, before IT, AT, and income tax authorities, okay, so, यह दियान अगना पड़ेगा, next, क्या है, can a resident assessi claim, that the advance ruling obtained by his brother, यह गुपता जी वाला भी बुला था नहाँ पे, brother, in respect of a similar issue faced by him, is applicable to him also, will such a ruling, गुरुसर आप मजाग करते हो, को सच में मजाग करते हो, मैं तक मजाग करता हो, इंस्यूट भी मजाग कर लेता है, मतलब यह चीज़े वहाँ पे, बराबर, जो मजाग मैंने गुपता जी वाला भी किया था, वो, यह मजाग कर रहा है, वहाँ पे, कितने का नंबर का मजाग था, देखो, चार नंबर का मजाग था, अरे मार्क्स कितना मार्क्स था, इस मजाग का कह रहा हो मैं, देखो, Explain the provision relating to advance ruling in the income tax act, reference section, सारे मतलब सब कुछ लिखना है, आपको, 10 नंबर का मतलब पूरा chapter लिखकर क्या आना है, Advance ruling क्या होता है, applicant कौन होगा, उसके बाद में, साब कुछ लिखकर क्या आना है, When can an advance ruling become void, अगर आपने fraud या misrepresentation से लिया है, तो क्या हो जाएगा, Void, discuss the powers of authority for advance ruling in India, court की powers है, किसकी powers है, civil court की powers है, सारी की सारी, और इसका जो procedure, पूरा civil procedure की हिजाब से वहाँ पर होगा, और जो order होगा, वो civil court की order की जैसा होगा, Clear है यह चीज, बराबर है, तो यह chapter वहाँ पर खतम होता है, आपका, एक छोटा chapter और निप्टा देते है, Important concept in international taxation, Faltu है, it talks about tax havens, किसके बारे बात करता है, Tax havens की बात करता है, What are tax havens, tax havens क्या होते हैं, जहाँ पर या तो income tax है ही नहीं, या बहुत nominal rate से है, बहुत क्या है, nominal, बई, जहाँ पर आप tax avoid कर रहे हों, वो tax haven नहीं है, Tax avoid तो मतलब, आप वहाँ पर कुटिल होकर के, बराबर हैं, पूरी चालागी के साथ में, दोका देते हो, लोग को तोड़ते हो, this is called tax avoidance, वो इंडिया में करते हो, वो का पर करते हो, लेकिन जिदर tax है यह नहीं, या है बढ़ एक दम, nominal वहाँ पर rate से है, उदर क्या आपको तिलता दिखाओगे, क्या चालागी दिखाओगे, समझे महाराबात मतले भी यह चीज़ है, तो इस तरह questions भी आते हैं वहाँ पर, इस तरह questions भी आते हैं वहाँ पर, ओके, तो यह chapter है, introduction देखो, जब इंडिया में एकॉनमी को liberalize किया गया, मनमौन सिंग जी के time पर, बड़ाबर है, तो government ने, बहुत सारे agreement किये, बहुत सारे agreement, liberalize करने के वहाँ पर, जो अलग लग जो world level पर, जो organizations है, बड़ाबर उनके साथ में agreement किये, और हम लोगों ने अपने laws थोड़े से धीले कर दिये, वहाँ पर, क्योंकि, अभी दुनिया उसी तरफ देख रही है, अभी देखो, अभी आपको पता है, ट्रम साब इंडिया में आये, तो डोनल्ड काका भी गुम रहे है, अमदाबाद के अंदर वहाँ पर, तो डोनल्ड काका आने से पहले, बहुत,बहुत बहुत बयान बाजि करके, आये, बता है, डोनल्ड काका इंडिया को ताणा मारते है, क्या बोलते हैं, इंडिया को ताणा मारते हैं, अफिरिए मोधी जी मतलब, वहाँ पे, लग बूर सौ खरोण का खर्चा करें, Donald Kaka के लिए वहाँ पर कहने मतलब क्या है actually पता है US से जो प्रड़क्स आते हैं इंडिया में US से जो प्रड़क्स आते हैं उसको अच्छा काथा custom duty वगरा लगता है इंडिया अच्छा काथा वहाँ पर tariff वसूलता है बराबर है in compared to China जबकि US किया जाता है especially Donald Kaka Donald Kaka की policy है America first America first तो उनका ये मानना है कि इंडिया tariff कम करे जो US के प्रड़क्स हैं उनके उपर बराबर है ताकि China का जो trade मतलब वाट छेड़ा हुआ है मतलब उसमें China पीछे आटे वहाँ पर तो Donald Kaka वो strategy के साथ में इंडिया पर दबा बनाना चाहते है बराबर है तो अगर मान लो इंडिया अगर उसी तरीके से बना रहा है हम तो इस तना की tariff रखेंगे एक तम धीट बन के है कि मतलब हटी बन करके वहाँ पर रा मोधी जी बोलें कि हट हाथ नहीं पखूँगा तरह गले नहीं मिलूगा तेरे को मता यह चीज़ वहाँ पे आर्ट टेरिफ इस आर्ट टेरिफ नन ओफ यार्ट टेरिफ ऐसे करके मता आइटिटूड में वहाँ पे रह जाते हैं बरावर है तो डोनल्ड कका पहले सोचते थे कि भाई इंडिया को मनाने के देखो यह जो पूरा का दुनिया यह आज तक की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि कोई यूएस प्रेसिडेंट सिर्फ इंडिया है सर नहीं समझे सिर्फ इंडिया है आज तक जितने भी यूएस प्रेसिडेंट इंडिया आते थे वो इंडिया के साथ में पक्का पकिस्तान जाते थे और दोजियागा गंडिया यह पहली बार हो कि युएस प्रेसिरंड को इंडिया आ रहा हुआ और इसका सबसे बड़ा मूटिव है कि डुनाल काका वहाँ पे चाते है कि इंडिया वो जो टैरेजिक मतलब हो हाटा है तो इसी न मान जाएगी इसी परपस से वहाँ पर कर रहे हैं लेकिन मान लो इंडिया फिर भी हटी बना रहता है तो जावाद फिर यूस क्या करेगा जो ट्रेड डील्स होने वाली इंडिया के साथ में वह आगे नहीं बढ़ेगी कहीं यह बोलके भी आया है डोनाल आने से प नुकसान है तो ग्लोबलाइशन के लिप्राइशन के फाइदे भी इसात में क्या है नुकसान भी है समझ मारा बाद न पार दिविए चिसथी तो जब इंडिया ने अपनी एकॉनमी को ओपन किया लिब्रलाइज किया वहाँ पे बराबर है उस टैम पे उस टैम पे बहूँ सारी जो multinational companies थे, multinational groups थे, बहुत सारे foreign institutions, investors वो इंडिया में आये, इंडिया में काम कर रहे है, लेकिन कही न कही उसने बहुत सारी चीजे के लिए वहाँ पर रास्ते भी खोल दिये, tax avoidance वहाँ इन सारी चीजो के लिए रास्त जैसे कि ट्रास्त प्राइजी हम लोगा ने पड़ा, हाँ के ना, उसी का तो नतीजा है of foreign entities, cross-border business transactions have increased manyfold. With the rectification of WTO, World Trade Organization, by the government of India, our economy has become robust and atmosphere has sprung of where FII, FII का full-form क्या होता है? Foreign institutional FII investment in India have increased tremendously. सच में ये fact बाद है, 1992 के बाद में, जो liberation वाद में बर-बर के FII आई इंडिया में, और maximum FII Morris' रूट से आई है, जो मैं डिसस कर चुका हूँ, Morris' के पुरा का पुरा, Morris' tax heaven है, Morris' क्या है? Tax heaven, FII's investment in India have increased tremendously, all these economic activities has ramification for tax laws of the country, issues like tax heaven, transfer pricing, double taxation, etc. required to be taken care and have become part and parcel of international taxation, रिजा है. ये तो इंडिया था, अभी आता है tax heaven. A tax heaven is a country or a territory where certain taxes are levied at a low rate or not at all. Due to nil or negligible tax rates on some of the country's individuals and our corporates entities may find it attractive to move themselves to countries with reduced or nil taxation levels. मुकर शमानी जी क्या करेंगे? उनको पता है कि इंडिया में में particular transaction करूँगा, या इंडिया मालो मैं, मैं share market में पैसा लगाता हूँ, तो मेरे को वहाँ पे capital gains होगा, dividend के उपर भी tax लगता है, 115 BBDA है के नहीं है, बड़ा-बड़ा dividend आया, 10% एक सकता है, अगर 10 lakhs से ज़्यादा वहाँ पे dividend आता है, तो क्या करेंगे? यहाँ से पैसा पाक कर लेंगे, मौरिसस में, मौरिसस में एक FI बना करके, उसको फिर से कहां ले आएंगे, इंडिया में, यही चीज तो वहाँ पे होती है, जब आप उपन करते हैं, पुरी दुनिया आपके लिए बजा रहे, पुरी दुनिया आपके लिए क्या है, जहां पे आपको अपने हिसाब से भीड़िशर चारगे, जहां पे जाकर के आप कामदन्दा करोगे, जहा पे का करोगे, क्या करोगे आप कामदन्दा करोगे, So due to a null or negligible tax rates on some of the countries, individual and or corporate entities may find it attractive to move themselves to countries with reduce or nil taxon level, this creates a situation of tax competition among the governments, different jurisdictional tend to be perché hen's for different types of taxes and for different category of people and companies companies the organize of economic cooperation development OECD identifies four key factors in considering यह important है यह important है considering whether a jurisdiction is a tax heaven पहला निल और only only nominal taxes दूसरा प्रडेक्शन और परस्नल financial पानामा से लिया हो information Switzerland से information लिया हो नहीं देते हो लोग information नहीं देते हैं वहाँ पर प्रटेक्शन परस्नल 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 फेनिशन इस पर्डेक्शन लैक ओफ ट्रांस्परेंसी लैक ओफ ट्रांस्परेंसी एल लिमिटेड रेगुलेटरी सूपर विज़न इतन यह डील है मौरिसेस में वहाँ पर वगरा आपको कंपनी बनाना है इधर तो आप रोसी मोजी बर्बाद करते कंपनी को क्या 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 फॉर्म बनने पड़ते हैं अनुल रिटरनी यह वगेरा क्या ऐसे कंपनी चला सकता आज की सारी में मैंने खुटना 278 जार का पड़िवल्टी बना है अनुल रिटरन के उपर सब्सक्राइब उलस मेन यह अब बार दिया भार दिया मनलब एक दोसको बोला ता कि तो बढ़ दिया कर मतलब यह चीज है उसने बढ़ा ही नहीं मुलता बढ़ता हो बढ़ता हो ऐसे करके वह फॉर्म बाकी रहे के पेंडिंग रहे के फिर तो बाद में एक जुगार लगा है एक फॉर्म का तो डेट आगे पीछे करके पेनल्टी बचा लिया लगब एक साल का म अंधिया में है साहिक साहरी क्या क्मपनी चलना आज की तारीक में कोई खाने अकेले क्या आप तो मतलब इतना आपको आएडिया नहीं है कोलकता नग कोलकता ऐसी सिक फर्जी कंपनी भाइव हो घड दो हाला आक और कंपANS मे carbon भी शियल कंपनी लेकिन पमाला इस यसी फेला रेखा गललेकर के बार इसद ददा के पॉलख मैं ही जी जी तना मतलब कोंब रह्याँ पर लेकिन बाद में जा करके अननध रुक rocky तुर आपर उन चीजों को लेकर के बराबर लेकिन आज मी पान के कैबिन जितने वहां पर कम्पनी का रजिस्टर्ड ओफिस आज भी मतलब यह चीज है को रेगलिटरी इतना मतलब ही निये मौरिस इस अब बात कर रहा है तना इतना बड़ा मतलब जैसा वो हला नहीं है जो इंडिया में है जैसे की ठीक है तो यह सारी चीजे वहाँ पे पहला क्या है निल और ओनली कितना नॉमिलल टेक्स है दूसरे क्या प्रटक्शन परसनल फैनेशल आप स्विस्ट बैंक में पैसा जमा करवा वो इंफोर्मेशन नह आवी नहीं है तो यह बहुँ हूए थह यह लुचली होे ते क्या ह। यह लीक उहतेए वाल इंफोमैशन चैर नहीं कहाँ ए पर्टेशन परसंदानेशन चेर नहीं कया तो फ़षिशन सब्सक्रास इंप्रशन आप्स क॥ाइशन में तो बीस्ट अ हिर्पी शुडरल बश्य ही नहीं है इंडिया में आता है इंडिया में तो भर बर के टाक्स मुद्जी क्ति टेक्स की दुनिया के कॉने जुँ आते है तो कुछ न कुछ क्या करता है लेके जाते है गोगो जो किकान आके निकाले गोटिय केलता है गोटिया मूधी ठी दॉल बिसका स Maisunit कि कि मोधी गोट कॉच भाइय परतला से यह जहां पर टेक्स क्राइब केमें यह आती है वहाँ पे तो incorrect है incorrect a tax haven is not a country where there is a lot of scope for tax evasion but a tax haven is a country or territory where certain taxes are levied at a low rate or not at all एक कुशन और है what are the factors to be considered in taking decision whether a country is a tax haven or not यह 4 की factors जो उपर दे रखिया है ना पहला निल और ओनली क्या nominal taxes protection of personal financial information lack of transparency limited regulatory supervision बराबर है हो गया chapter revise कर लेते है सब्सक्राइब पहले हमने पढ़ा था limitation of interest क्या पढ़ा था यह एक काम कर ले specified domestic transaction कर ले गया कर ले का specified चोटा साही है चलो हो जाता है प्लीज section 92 section 92 92 BA page 26 page 26 92 BA मिला सबको specified domestic transaction application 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 international transaction DMD international transaction अबराबर है NYA और न ज़ना जयां इंटलिस वन और और ओलके रहा था इंटलीघ किसको दे रहा था एड़ी आपको दे रहा था बराबर यह लेकिन साहरब का और वहा से पया पर माल लिया का क्या था, prior agreement, terms and conditions decided था, तो ये transaction क्या कहलाएगा, deemed international transaction बरबर है, तो एक तो international transaction तो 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 apply हो जाएगा, दूसरा deemed international transaction तो apply हो जाएगा तीसरा, अगर वहाँ पे NJ, कौझसा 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 NJ के जो citizen उनके साथ तो भी apply हो जाएगा चौता कब apply होगा specified domestic transaction तो पहले जो transferring scope था, वो internationally था, whether it is international or deemed international और NJ, लेकिन फिर scope को बढ़ा करके बाद में क्या किया गया, कि cheating तो इंडिया में भी हो सकती है cheating तो कैसे हो सकती है, समझना बात practically इतना जाने की जुरूत नहीं है लेकिन आपके एक बार समझ लो वहाँ पे Reliance Industry Limited Please इसकी दो यूनिट है Unit A जो की Domestic Tariff Area के अंदर situated है, what is Domestic Tariff Area जहां पे सारे के सारे taxes, जो laws है वो normally applicable होते है और यूनिट भी है वो आपका situated है SCZ के अंदर किसके अंदर है? SCZ, बरावर है sales के अंदर situated है वहाँ पे तो एक unit है जो SCZ के बाहर है जो Domestic Tariff Area क्या मुलते इसको? जहां पे सारे laws normally apply के बलूता है सारे taxes वगरा नॉमिल लगता है दूसरे unit का पे located है SCZ special economic zone जहां पे आपको deduction मिलता है कितना? पहले 5 साल 100% of export profit दूसरे 5 साल 50% of export profit तीसरे 5 साल 50% of export profit और SCZ reinvestment allowance reserve account के अंदर जितना amount credit हुआ है उन दोले में से whichever is lower whichever is बढ़ावर यह आपको direction मिलता है वहाँ पे अब देखो इदर धान देना यह unit AN कोई product बनाता है बराबर है और वो उसको export करता है क्या करता है उसको export अगर unit A कोई product बना के उसको export करेगा तो इसको क्या कोई 10 double E का direction मिलेगा क्या अरे नहीं मिलेगा न क्योंकि SCZ में तो भी located है वहाँ पे हाँ कहना लेकिन अगर unit B उस particular चीज को बोलूँगा मैं non-eligible unit eligible मतलब किसके लिए यह है आपका 10 double E के लिए eligible है हाँ के ना तो देखो मान लो वहाँ पे नहा न नहा वहाँ पे US में रहती है और reliance को उसको कुछ सामान export करने का है जो particular goods बनाते है वहाँ पे suppose यह बनाते है वहाँ पे इसको export करने का है अगर unit A से export होगा तो reliance को कोई फाइदा होगा क्या कोई फाइदा और वही चीज़ अगर unit B से export होगी तो export profit का मान लो पहले 5 साल है तो export profit कितना 100% क्या मिल जाएगा deduction तो मैं क्या करूंगा वो goods किसको दूँगा मैं unit B को और unit B उसको क्या करेगा आगे वहाँ पे तो जब unit B को दूँगा तब तो उसको तो मैं cost to cost दूँगा अगर selling price वहाँ पे actually देखाए तो 100 है कितना है 100 या 110 110 लेकिन मैं इसको rupees 10 में दूँगा वो cost भी rupees 10 है हाँ कहना और ये जब इसके लिए selling price वहाँ पे 10 है तो इसके लिए cost कितना हो गया 10 और selling price suppose वहाँ पे आपका 100 and 10 profit कितना हो गया 100 और ये तो आपका क्या हो जाएगा XM Yes or No हो गया नव चीटिंग ये वैसा ही cheating है जो हमने starting में पढ़ा था कुछ वैसा ही cheating है Yes or No बराबर है तो यहाँ पे आपका transfer pricing क्या हो जाएगा apply because it is a specified domestic transaction it is a specified domestic तो कुछ specified domestic transaction वहाँ पे दे रखे है 4 domestic 5 domestic transaction है वहाँ पे basically 4 ही है बाकित हो एक ऐसे CBT के लिए डाल देते हैं जब कभी तुम्हें लगे specified कर दिया गर वहार जिगे मिल जाता है as prescribed, as prescribed, as prescribed बराबर है तो यह specified domestic transaction आया जाता है specified domestic transaction means any of the following transaction not being an international transaction पहला any transaction referred to in section ATA ATA जो बड़े-बड़े वाले deduction जो है न आपके ATA, IA series वगरा जो उन में जो मिलते हैं वहां पे बराबर इसी तरह का transaction अगर कुछ हो रहा है वहां पे तो अगर उसके अंदर वो transaction आता है तो वो आगे, आपको तो सिप यह रटा मानना है, क्या-क्या चीज़ है वहां पे इसी तरह का transaction कुछ हो रहा है कुछ बेचने का, कुछ खरीदने का समझ महारा बात मतलब तो जो eligible ने वहां पे profit ज़्यादा करवा रहे हो ताके tax ना लगे ATA, IA series में भी आपने जगा होगा कि पर 39, 30 वगरा में कुछ specified business आपने पढ़ा होगा तो वहां पे 100% tax holidays का executive में तुमारे course में था यह चीज यह deduction executive में आपके course में थे ATA, IA, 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 IA वगरा यह सारे कैसारे वहां पे बराबर क्या आप particular business करते हैं तो आपको tax holidays मिलता है क्या मिलता है 10 years, 15 years, 20 years तक आपका 100% profit का deduction मिल जाएगा पढ़ा है कि नहीं पढ़ा तो भाई, वह जहाँ पर deduction मेंने का उनको बोलते है eligible unit क्या बोलते है और जिसको deduction मिलता है वो non eligible unit है तो आप non eligible से eligible में कुछ समान बेज रहे हो cost to cost बराबर है या वहाँ से कुछ खरीद रहे हो मतलब तो कुल मिला कि आपको eligible unit में profit जादा करवाने का है जहाँ पर deduction मिलता है जहाँ पर deduction नहीं मिलता उदर profit क्या करवाने का आपको काम समय में आरा बात मते भी यह चीज है तो पहला any transaction referred in section ATA दूसरा any transfer of goods or services referred in section ATA transaction of transfer of goods or services from eligible business to non eligible business or vice versa any business transaction between assessi or other person as referred to in section ATA that is a transaction of transfer of goods or services from eligible business to non eligible business of another person with whom assessi has a relationship or vice versa मतलब कुछ इस तरही के आप transfer करें और लास्ट में आता यह 10 AA any transaction referred in any other section or chapter 6A or 10 AA or a transaction to which provision of section ATA 80 IA 10 are applicable और any other transaction जो सबसे important इसमें ध्यान अखने वाली बात है वो है last line and where the aggregate of such transactions entered into by the assessi during the previous year exceeds rupees कितना 20 करोर मतलब यह सारे transaction का मिला करके वहाँ पे value exceeding कितना हो रहा है 20 करोर तब तो आपके transfer price प्रोविश अप्लाए होंगे लेगिन अप्टू 20 करोड अगर है कितना अप्टू aggregate ए इंडिविज्विज्वल नहीं सब मिला के 10 AA का transaction है 5 करोड ATA वाला transaction है 5 करोड बराबर एक और ATA वाला जो transaction है ATA वाला transaction है बराबर है वो 5 करोड कितना होगा 15 करोड transfer pricing apply नहीं हुआ क्योंकि aggregate value कितना है Less than 20 CR Less than लेकिन मान लोग आप एक और 10 AA का ऐसा कुछ transaction है उसका value हो जाता है 6 CR कितना हो जाता है 6 CR टोटल कितना होगे 21 CR 20 transfer pricing apply जाएगा arm's length price क्या compute करोगे arm's length price समझा के नहीं methods वही है काप method वगरा सारे अरह में दूसरा specified domestic transaction के लिए भी आपको data document information क्या करना पड़ता है maintain अगर आप देखो के न अगले page पे 92 DA लिखा हुआ है वहाँ पे 92 अगले page है के नहीं है penalty वहाँ पे देखो आपको you have to maintain data document information बड़ाबर है तो ये खतम होता है next lecture में हम लोग non-resident taxation कर लेंगे लेकिन अभी थोड़ा से revise कर लेते हैं वहाँ पे सबसे पहले हमने discuss किया था क्या discuss किया था limitation of interest limitation of section 94B section 94 अगर एक resident non-resident AE को इदर, इदर कौन, कौन, रेसिडेंट non-resident AE को या फिर resident किसी गा? P.O.F. foreign couple P.O.F. foreign combined जो India में P.O.F. या तो देखो resident या फिर कौन? P.O.F. foreign company अगर इंडिया में वहाँ पे वो non-resident को interest पे करता है किसको? non-resident को interest पे करता है या फिर किसी और known resident को interest पे कर रहा है जो उसका AE नहीं है बट उसको guarantee दे ऊरा किसने AE किसने रह रहा है अपने किस में Apple India interest पे कर रहा है Apple IONC को यह वांप है Amazon को interest पे कर रहा है Amazon IONC Amazon जिसको guarantee दे रहником किसने एपल आएंची ने एपल आएंची ने या डिपोजित दे रखा है एपल आएंची ने उसी पर्टिकुलर आमाउंट के आसपास का प्रोजिंस ऑफ 694 भी शैल भी अप्ली केबल और वहां पर क्या हो जाएगा जो इंट्रेस्ट है वो कितना अला होगा 30 परसेंट ओफ 30 परसेंट ओफ इंट्रेस्ट होगा सर जो बचा हुआ इंट्रेस्ट हो अगले साल केरी फोड हो जाएगा सर अगले साल भी केरी फोड नहीं हो रहा तो मैक्सिमम एटीस तर क्या हो सकता है केरी फोड़ एटीस बाद में क्या हो जाएगा लापसी क्या हो जाएगा लापसी बराबर है, उसके बाद में, उसके बाद में, सर यह applicable नहीं होगा, अगर वहाँ पे transaction जो interest है, कितना है, up to 1 CR, बराबर है, उसके बाद में हम दिस्कुस किया, authority for advanced ruling, advanced ruling क्या है, अगर आप decision लेना चाते हो, of a transaction, which is undertaken or proposed to be undertaken, उसका tax liability निकालने के लिए non-resident, या फिर resident का non-resident के साथ में, कोई transaction हो रहा है, और वहाँ पे हो रहा है या हो चुका है, undertaking or to be proposed to be undertaken, प्रपोस to be undertaken, प्रपोस to be undertaken, और उस particular transaction का वहाँ पे tax liability निकालना चाता है, या फिर जो specified resident है, जिसका जो transaction value कितना है, exceeding 100 CR, वो अपना tax liability निकालना चाता है, या फिर PSU, कौन कौन कौन, PSU competition of total income करना चाता है, जबकि उसका case spend नहीं है, कहाँ पे, income tax authority के पास में, या फिर ITAT के पास में, applicant कौन होगा, non-resident, resident for non-resident, resident, resident खुद के लिए 100 CR से ज़्यादा वहाँ पे आपका transaction value है, और दूसरा है PSU, जिसका case क्या है, pending, कहाँ पे, income tax authority और, बराबर है, उसके बाद में नेक्स आता है, इसका, वो क्या रहेगा, constitution कैसा रहेगा, तो chairman होता है, Supreme Court का judge रहा हो, Vice Chairman, जो High Court का judge रहा हो, बराबर है, और Indian Revenue Services से CCIT, या Principal CCIT, DGIT, या Principal DGIT, और वहाँ पे कौन हो सकता है, Indian Law Services का वहाँ पे आपका officer, जो की भारत सरकार में additional secretary के पदपे तैनातो, कोई vacancy होता है, कुछ फरक पड़ेगा, कोई फरक नहीं पड़ेगा, proceeding में या, जो आपका order में कोई फरक नहीं पड़ेगा, उसके बाद में आता है, आपका procedure, क्या आता है, एक और चीज़ मिस गया, non-resident, non-resident कब देखना है आपको, immediately preceding, previous year में आपको देखने का है non-resident, फिर उसके बाद में आता है, आपका 245Q, बराबर है procedure, procedure की बाद क्या बोलता है वो, आपको apply करना है, quadriplate, वहाँ पे आपको form के अंदर, अलग-लग form number से, मैं को तो याद नहीं है, तुमको याद हो तो क लोड करके, non-resident, resident for non-resident, या resident 100 crore वाला है, तो अगर transition up to कितना है, 100 CR, दो लाग, 100 से 300 के बीच में, 5 लाग, और 300 से उपर है, अगर PSU है तो, 10,000 में काम हो जाएगा, procedure एकदम simple है, अपली application करेगा, तो भी prescribed form and fees है उसके साथ में, application जाने के बाद में, अचा, application वो withdraw भी कर सकत है, 30 days के अंदर, 30 days के अंदर, 30 days के अंदर, खुझ से सू मोटर पर वापर withdraw कर सकता है, लेकिन अगर withdraw नहीं किया, तो वो क्या करेगा, CIT को बेजेगा, CIT से records मंगवाएगा, information मंगवाएगा, उसके basis पर decide करेगा, कि लेना है, कि जाने देना है, अगर reject कर रहा है, तो पहले देगा, opportunity of being heard, बराबर है, और उसके बाद मैं writing में order pass करके reject करेगा, लेकिन चार ऐसे किसे जाने है, straight forward reject कर देगा, पहला, case pending है, PSU का कहां पे, high court, supreme court में, case pending है, others का कहां पे, income tax authority, ITAT, high court, supreme court, FMV के वहाँ पता करने के लिए जा रहे हो, और आपका transaction private physical क्या लग रहा है, accept PSU, accept, लेकिन अगर एक बार अगर उसको application वहाँ पे उसने ले लिया, accept कर लिया, फिर उसको order pass करना ही पड़ेगा, within six months from date of receipt of application, बराबर है, एक copy जाएगा, applicant को, दूसरा जाएगा, जो concern CIT है, jurisdiction CIT है, उसको जाएगा, Sir, क्या यह order आपका person, क्या बोलते है, justice in rexona होता है, justice in persona होता है, it is not justice in rexona, it is justice in persona, अरे वहाई, justice in ram मतलब ऐसे है, ठीक है, justice in persona होता है, बसला, applicant के उपर वहाँ पर binding on होगा, दूसरा, जो concern, income tax authority से उनके उपर binding on होगा, and उस particular transaction के बाइन नहीं होगा, बराबर है, जूट मूट से, दोका दड़ी से, अगर आपने लिया है, वाइड अब इनिशो और जैसे कभी आपने order लिया ही नहीं था, law में change हो गया है, तो अपने आप मतलब कानी कतब हो जाएगा, बराबर है, और लास्ट में, क्या power से, civil court के power से, 131 के समनों में इसु करके सकते हैं, जेल में भी डाल सकते हैं, और जो भी proceeding होगी, वो एकदम पूरा civil court के जैसा ही मानना जाएगा, और खुद का proceeding खुद regulate कर सकते हैं, फिर आता है tax 7 वाला, tax 7 मतलब like, या तो tax है ही नहीं है, वो चार वो फूर की वहाँ पर फैक्टर से बराबर है, ठीक है, क्या दिश्चार गयार करते हैं, पहला है, पहला है, क्या राएगा पिर भाला, झाल झाल